दोस्तों मैं उतेश और आप सभीको मिरे मसकार आज हमाइए जगदल commentary मैं आपको ले कि चलूँगा बस्तर तर्ट महराजा की महलो काची की अन्डर से दिखने को मिलेगी और सामने ऑपको यहां राजय जी की तस्वीर भी आपको दिखने कोम बिलेगी तो वुच्ठो पर बस्तरा हम जलाद के मंदिर यहां पालए और स stunned लेंगे दिखने पड़ा इसका जो निर्माणा है आपको काफी बड़ा मैदान है दिखेगा जहां पे मिलाव करा लगता है और सामें आप देख सकते हैं तो यह है बस्तर महराजा का महल जिनका निर्माण है महाराजा प्रविन चंद्रा भास्डेव ने कराया था चलिए दोस्तों मैं आपको महल के और लेके चलता हूं साथ ही साथ आपको सारी चीज़े मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं यह जो महल है 138 साल पुराना महल है इस महल का जो निर्माण है अठारा सौन अब्य में महराजा प्रविंचेंद्र भंश्देव ने कराया था यहां आपको पचास से अधी कमरे हैं बड़े-बड़े कमरे हैं दिखनी को मिलेंगे दर्बार हाल है दिखनी को मिलेंगे और तीन सभागार है आपको दिखनी को मिलेंगे और इधर राइट के चलता हूं जहाँ पे को महराजा जी की तस्वीर है यहाँ से जुड़ी काफी सारी जनकारियों है को दिखने को मिलेगी तो आप कछे परकश्य को सब्सक्राइं करणा यहां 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 आनेकर जुक्त सारे जनकैनी सारजाओं ने सासन खिया के था कि फोटो है यहां साड़ी डेटैल हड़ा देखनी को साफियों मिलेगे इसलिप सखेंगों माहराजा जी इतने इतार शाळवीर कर वाया कि दीकार kid देव जी और यहां के भी वर्तमान राजा और इसाइड है जो पुराने महराजा वगर उनकी तश्वीर अगर दिखने को लिगी यहां के इस आसन काल के बारे में बाते करें तो देव जी ने साथ महरानी जेवी ने भी सासन किया उनके बाद है महराजा भुपाल देव ने 1842 तक उन्हों ने सासन किया इनके बाद है प्रफूल चंड्रा भस देव जी और उनकी पत्नी महरानी प्रफूल कुमारी देवी जी ने 1931 तक है साखन कीया है तो यह थी राजमहल के अंदर का हौल जहांपर अपको सारे रजाओं के सासन्काल हैं उनकी तस्वीर है कौन सा राज़ा ने कभ से कभ सासन्किया है उनकी सारी डीटेल है और महाराजा है राणि हो हूं सारी तस्वीर है यहां पर को दिखनी को मिलेगी और इस महल का जो निर्माण है महराजा प्रोविंच अन्रा भाजदेव ने करवाया था उनका जन मां 1929 को हुई थी और उनकी जुम्दित्ति दुबा करते थे जिसको भी फिलाल साशन की द्वारा है जब तक कर लिया गया है और महल आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकर सबको देखने को मिलेगा और अब हम चलते हैं महल से बाहर के और सामने आपको गेट है दिखाए दिखाए दिगा इस गेट को सी द्वारा है बोला नदेचे दिखाए।